कुचायकोट में सिर्फ एक ही परिवार का दबदबा रहा है और दबदबा रहेगा, वो है काली पांडे जी का परिवार, राम इकबाल पांडे जी का परिवार।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग लोगों के दिलों पर राज करते हैं, ना हम रंगदारी करते हैं, ना उठाईगिरी करते हैं, ना ज़मीन हड़पते हैं, हम ये सब काम नहीं करते हैं।
हम्म।
और हमारे पूर्वजों ने लोगों की बहुत मदद की है, इसलिए हम आज यहाँ खड़े हैं।
हम्म।
और हमें हथियार लेके घूमने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लोग हमारे साथ हैं, लोग हमारे लिए जान निछावर करने तैयार रहते हैं, हम उनके लिए गोली खाने को तैयार रहते हैं।
हम्म। अच्छा, दंगा भड़काए।
देखिए, जिस इलाके में आप बैठे हुए हैं ये दियर का इलाका है, यहाँ कानून नाम की कोई चीज़ नहीं होती थी।
बिल्कुल। नहीं होती है।
तो जो हमारे पिताजी को जो बाहुबली का टैग मिला, north Robin Hood of North Bihar, वो गरीबों की जात धर्म से उठ के उन्होंने मदद किया। जब जहाँ कानून काम नहीं करता, जहाँ अस्पताल काम नहीं करता था, वहाँ काली पांडे काम करते थे, जनाब विधायक थे ना एमपी थे उस समय, तो उनको बाहुबली का वो नाम मिला और बाहुबली की फिल्म भी बनी, बाहुबली पॉजिटिव सेंस में था। लेकिन जब बाद में जब रंगदारी और क्रिमिनल माइंडेड लोग घुसने लगे तो बाहुबली का मतलब दूसरा हो गया।
दूसरा हो। अगर प्रशांत किशोर जी आपको टिकट देते हैं तो आप विधानसभा लड़िएगा कुचायकोट से?
हाँ, ज़रूर लड़ेंगे, अगर वो टिकट मुझे देते हैं तो चुनाव लड़ेंगे और ये चुनाव पूरा बिहार देखेगा।
बिहार के कुचायकोट विधानसभा का प- कितने अ, सालों से जो दबदबा है वो पांडे परिवार यानी मुख- पप्पू पांडे जी हैं, लगातार यहाँ से विधायक रहते हैं, तो क्या फिर से प- पांडे पांडे की टक्कर देखने को मिलेगी जैसे 2020 में मिली थी?
ये सवाल बड़ा अच्छा किया आपने। कुचायकोट में सिर्फ एक ही परिवार का दबदबा रहा है और दबदबा रहेगा, वो है काली पांडे जी का परिवार, राम इकबाल पांडे जी का परिवार।
हम्म। हम्म। हम्म।
जहाँ दबदबे की बात है, दबदबा का मतलब ये है कि सामाजिक तौर से हम लोग लोगों के दिलों पर राज करते हैं, ना हम रंगदारी करते हैं, ना उठाईगिरी करते हैं, ना ज़मीन हड़पते हैं, हम ये सब काम नहीं करते हैं।
हम्म।
और हमारे पूर्वजों ने लोगों की बहुत मदद की है, इसलिए हम आज यहाँ खड़े हैं।
हम्म।
और हमें हथियार लेके घूमने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लोग हमारे साथ हैं, लोग हमारे लिए जान निछावर करने तैयार रहते हैं, हम उनके लिए गोली खाने को तैयार रहते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो दूसरी बात कि जहाँ तक आपके विधायक जी हैं, पप्पू पांडे जी, पाँच बार के विधायक रहे हैं, उनका सम्मान है, उसमें कोई वो नहीं है। लेकिन जो विधायक को कई हालात में पिछले दिन 2015 में जब विधायक बने, वो वोटिंग में क्या हुआ, इतना अचानक मैं काउंटिंग में था, फिर कुशवाहा जी लड़ गई, तो चुनाव उनके लिए आसान नहीं होगा इस बार। और ये भी नहीं है, अभी तो ये तय नहीं है कि चुनाव वो लड़ रहे हैं कि मुकेश पांडे लड़ रहे हैं, ये भी तय नहीं है जेडीयू की टिकट किसको दे रही है।
हम्म। हम्म।
तो अगर आ, मुकेश पांडे लड़ रहे हैं तो बिल्कुल नए आए हुए हैं राजनीति में हैं, उनको चेयरमैन एक बार रहे हैं, लेकिन उसके बाद वो जेल गए, फिर समझौता जो भी हुआ वो कोर्ट का मामला है, वो बाहर है, तो वो तैयारी कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
तो अभी जब पार्टी ये संगठन हमें डिसाइड करेगी करने के लिए, हमने कभी भी अपने पावर का मिसयूज़ कभी नहीं किया है आज तक। हमारे फादर भी कहते हैं कि ताकत का मिसयूज़ कभी नहीं करना चाहिए, वो ना हमने किया है।
हम्म।
और हमें पावर संभालना आता है।
हम्म।
अगर
असली बाहुबली वही होता है जो मतलब दंगे को रोक सके, दंगा भड़काए ना।
देखिए, जिस इलाके में आप बैठे हुए हैं, ये दियर का इलाका है, यहाँ कानून नाम की कोई चीज़ नहीं होती थी।
बिल्कुल। नहीं होती है।
तो जो हमारे पिताजी को जो बाहुबली का टैग मिला north Robin Hood of north Bihar, वो गरीबों की जात धर्म से उठ के उन्होंने मदद किया। जब जहाँ कानून काम नहीं करता, जहाँ अस्पताल काम नहीं करता था, वहाँ काली पांडे काम करते थे, जनाब विधायक थे ना एमपी थे उस समय, तो उनको बाहुबली का वो नाम मिला और बाहुबली की फिल्म भी बनी, बाहुबली पॉजिटिव सेंस में था। लेकिन जब बाद में जब रंगदारी और क्रिमिनल माइंडेड लोग घुसने लगे तो बाहुबली का मतलब दूसरा हो गया।
दूसरा हो गया।
तो रियल सेंस में काली पांडे जी बाहुबली रहे, जिन्होंने मदद की, अपने बाहुबल से संरक्षित किया, जो शोषित लोग थे उनको संरक्षण दिया उन्होंने जात धर्म से उठ के। इसीलिए आज तक इतने चुनाव होने के बाद भी लोग उनकी इज्जत करते हैं, हमारे परिवार की इज्जत करते हैं। और मैं 26 साल मीडिया में रहा हूँ और मुझे परख है लोगों की, और जानता हूँ तीस साल में सामाजिक जीवन यहाँ बिता चुका हूँ मैं।
जी जी।
जैसे मैंने बताया कि मैं घर घर कुचायकोट घूम चुका हूँ दो दो बार, पाँच बार लोकसभा ये घूम चुका हूँ चुनाव में आके। और लोग लोग कई दिन से लोग मुझसे ये कहते थे कि रउआ आवत काहे नहीं की। अब मुझे देख के जो लोगों के चेहरे पर मैं खुशी देखता हूँ, उसे मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि लोग ये जिसकी जो उम्मीद कर रहे थे मुझे लोग पसंद करते हैं, मैं यहाँ आया हूँ। और जन स्वराज जहाँ तक बात है, एक संगठन है, प्रखंड में, ब्लॉक में, जिला में, हर जगह ऐसा संगठन तैयार हुआ है, समिति बनी हुई है, लोग तैयार हैं। और हम 2025 में आप इसका जलवा बिहार में देखेंगे।
क्या मतलब लोग आप पे विश्वास कर सकें जिस प्रकार से आपके पिताजी को जो है लोगों की समस्या में वो पहुंचते थे, सुख में तो नहीं पहले दुख में पहले पहुंचते थे, उस प्रकार से क्या उनकी जो निभाई गई जो भूमिका उस पर आप जो खरे उतर पाएंगे?
देखिए, मैं काली पांडे तो नहीं बन सकता हूँ, ठीक है, और न मैं काली पांडे हूँ, मैं उनका लड़का हूँ। जिस तरह मेरे दादाजी भगवान पांडे थे, काली पांडे, तो मैं उनका लड़का हूँ। हाँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मैं मीडिया में रहा हूँ तो मेरा आ, लोगों से बात करने का तरीका है थोड़ा सा। तो मैं कई अफसर हैं जो यहाँ थाना प्रभारी हैं, जो सीओ साहब हैं, भूषण जी हैं, कई लोगों से मैं उनको समस्या समाधान करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, पंचायती के लिए भी लोग आते हैं, उनके लिए मदद करता हूँ मैं। यहाँ से लेकर दिल्ली तक किसी का इलाज करना पड़ा है। अभी कुचायकोट में एक लड़के का बेचारा बड़ा दुखी था, मेरे पास आया, ऐसा था पतला सा कि मेरा हार्ट का ऑपरेशन, पैसे भी नहीं मेरे पास। तो मैंने वहाँ डॉक्टर विजय गुप्ता है, उनको पास राजीव गांधी सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल में भेजा उनको मैंने, और कम से कम पंद्रह लाख रुपए लगता है उनको फ्री में इलाज हो गया। लड़का बिल्कुल स्वस्थ है, ठीक है। उसने मेरे पक्ष में एक वीडियो बना के डाला सोशल मीडिया पे कि भाई बहुत अच्छे इंसान हैं, उनको वो सबकी मदद करते हैं।
हम्म।
तो मैं मैं किसी को जानता भी नहीं हूँ, अगर यहाँ आ जाता है मेरे पास है, मिलता है, मैं हमेशा मदद करता हूँ। मैं हमारे खून में, संस्कार में है, हमारा बिल्कुल नहीं, हम कुछ नहीं करते हैं। हम, हमारे लोगों के लिए, हम हमारे लोग जो हमारा जान निछावर करते हैं उनके लिए उनके लिए हम भी जान निछावर करते हैं। अगर उनके लिए गोली भी खाना पड़े तो हम तैयार हैं।